अपने चैनल शेफ सुहेल में आज मैं आपके लेकर आए हैं बहुत ही स्पेशल रैसिपी एपल पेड़ा घर पर बनाने में बहुत ही आसान रैसिपी है और इसको बहुत आसान तरीके साब कुछ ही मिनट में इसको घर पर बना सकते हैं तो अब बाजार से महेंगी मिठाईया लाना बंद और घर पर बनाईए इसको बहुत आसान तरीके से तो चलिए बनाना शुरू करते हैं लेकिन अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और इसी तरह की और भी टेस्टी डिश आप दे बनाने वाले हैं एपल पेड़ा की बहतरीन मिठाई जिसके लिए हमने आप पर एक कड़ाई लिए हैं उसमें हम 50 ग्राम चीनी आइड कर देते हैं आप चाहें तो चीनी का पाउडर भी स्क्नाल कर सकते हैं इसके बाद यहाँ पर हमने लिया है 100 ml वाटर हम इसमें डाल दें आप लगाहें जेंगे चीनी का जितनी चीनी है उसका हम यहाँ पानी ले रहे है और इसको हम चाशनी बना लेंगे खल रॉल हिसी तो यहाँ पर हमारी चीनी अची कि आच़्ी तरह से मैल्ट हो चुकी है इसके बाहरे इसमें डाल देंगे हम और्द लिह कहान जान ओब तस किम भी कर सकते हैं आप इसको ना डालें और थोड़ी सी चाश्री को हम यहाँ पर बना लेते हैं थोड़ा सा तो देखिए हमारी चाश्री तयार है और अब हम फिलेम को बिल्कुल हलका कर देंगे इसके बार इसमें डाल देंगे हम यहाँ पर हमने 100 गिराब मिल्क पाउडर ल फिर थोड़ा से इसमें अड़ करेंगे फिर इसको चला दे रहेंगे फ्लेम बिल्कुल हलकी करनी है यहाँ पर याद रखिए एपल पेड़ा की जो मिठाई है बहुत ही जादा टेस्टी हो दे खाने में आपने देखा होगा हलवाई के हाँ पर भी रखी रहती है लेकिन वहाँ पर इसके प्राइज काफी महंगी होती है यह मिठाई लेकिन हम इसको घर पर बनाएंगे बहुत ही आसान तरीके से और जीनी और यहाँ पर milk powder के लाव और कुछ भी नहीं है तो किती सस्ती मिठाई घर पर बन जाएगी हमारी थोटा सा और milk powder डालेंगे और इसको फिस चलाते रहेंगे इसी तरह से सारा milk powder एकसाथ ना डालें थोड़ा-थोड़ा करकर डालेंगे इसको यह देखें थिकनेस भी क इसमें क्या है, आपको रेशो का इस्तेमाल करना है, रेशो का ध्यान रखना है कि अनुपात क्या है इसका, जितना पानी हम यूज़ कर रहे हैं, कितनी चीनी आप यूज़ कर रहे हैं, क्योंकि मिल्क पाउडर में भी थोड़ी सुटनेस होती है, हलका मीठा मिल्क पाउडर म में भी रहता है तो ज्यादा चीनी कभी इस्तेमाल ना करें और इस तरह सारा मिल्क पाउडर डाल देंगे इसमें और इसको हम हलकी फ्लेम पर इसको इसी तरह से पकाते रहेंगे अब कंटिनी इसको चलाते रहना है जिए बेक्री के प्रॉड़क्ट हो या कोई भी मिठाई की रैसिपी हो उसमें सबसे ज्यादा जो काम होता है वो है रेशो का आनुपात का कि कितनी चीज हमें कितने ही यहाँ पर जो हमारे इंग्रेलेंट है कितनी मातरा में उसका रेशो क्या है वो बहुत important होता है किसी भी बेकरी product हो या कोई भी मिठाई हो और हलवाई वाले इस बात का बहुत जादे ध्यान रखते हैं इसलिए उनकी मिठाईयां जाद अच्छे होती हैं घर के मुकाबले लेकिन हम यहाँ पर घर पर भी इसी तरह की मिठाई बनाएंगे बहुत ही तो देखेए हमारे चिपकने लगा है कडाई पर आप चाहें तो इससे पर आप इसमें बटर भी डाल सकते हैं या आप इसमें देसी घी भी डाल सकते हैं नहीं और हम दो टो देखे बटर की वज़ा से हमारा कडाई से भी छुटने लगा है देखे अच्छी तरह से छुट रहा है लेकिन अभी इसको हमें और पकाना है इसको बिल्गुल एक मावे की तरह की जो कंसिस्टेंसी होती है वो हमें चाहिए है आपर तो इसको इसी तरह से continue चलाते रहना ह हलकी फ्लेम पर यहीं बस इसकी जो है यहीं इसका काम है कि इसको हलकी चलाते रही है इसी में थोड़ी सी मैनत है लेकिन फल भी फिर बहुत अच्छा मिलेगा हमें आपर तो देखिए हमारा बैटर अच्छी तरह से तयार है अब इसको हम निकाल देते हैं अलग तो हमने यहापर अपने बैटर को एक बाउल में निकाल लिया है इसके बाद इसको हम ठंडा करेंगे कुछ देर के लिए इसको ठंडा करना है पूरी तरह से इसको ठंडा नहीं करेंगे हम यहापर कुछ मिनट बाद हमारा बैडर हलका सा ठंडा हो चुका है अब इसके हम बॉल्स बना लेते हैं इस तरह से इसको लेकर थोड़ा सा और हाथ से इस तरह से इसकी गोल बॉल बनाएंगे तो देखिए गोल इसको करने के बाद इसमें बीच में इस तरह से एक उंगली पुश कर देंगे और बीच में इसके लग देंगे में आपर लॉंग तो देखिए इस तरह से यह एपल बन गया इसी तरह से हम उने बागी बचे हुए सारे एपल को बना लेते हैं तो देखिए हमारे आपर सारे एपल पेड़ात बनकर तयार है अब इस पर हम फूड कलर करेंगे तो फूड कलर करने के लिए इस तरह से एपल को लेंगे हम यह आप और इस तरह से इसको कलर करेंगे हम यह आपर जो बच्चों की ब्रश होते हैं पेंटिंग वाले वह उसी का इस्तमाल हम यहां कर रहे हैं इस तरह से तो देखिए कलर करने के बाद हमारा एपल पेड़ा यहां पर बिल्कुल एपल जैसा खुबसूरत लग रहा है इसी तरह से हमने बागी बच्चे हुए सारे एपल पेड़ा को तयार कर लेते हैं तो देखिए हमने यहां पर अपने सारे एपल पेड़े पर कलर कर दिया है फूड कलर इसके बाद हम यहां पर पिस्ता एड़ कर देते हैं इसके उपर जो यह देखने में हमारा पत्ते की तरह लगेगा इस तरह से इसको रख देंगे हम यहां पर सब पर हम यहां पर पिस्ता रख देंगे तो देखिए हमने अपने सारे एपल पेड़ा पर पिस्ता भी लगा दिया है तो यहां पर हमारे एपल पेड़ा बिल्कुल बनकर तयार हो चुके हैं है ना एकदम कमाल की डिश कितनी आसान तरीके से इसको हमने बना लिया है घर पर और सिफ दो ही हमारे समान लगी है तो इसको लाइक कीजिए शेयर कीजिए और कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए कि आपको माई रेसीपी कैसी लगी है तो तब तक के लिए मैं आप से अलविदा लेता हूं और जल्दी लोटूंगा एक नए वीडियो के साथ शुक्रिया